ये सीरीज़ स्पेशली HPSSC यानी कि हमीरपुर बोर्ड के लिए तैयार की जा रही है और ये जो सीरीज़ है ये चलती ही रहेगी। तो अगर आप इन एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हो तो अच्छे से इसको फॉलो करिएगा। इस सीरीज़ में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे ध्यान दीजिएगा। GK तो हम डिस्कस करेंगे ही, साथ में हिन्दी और ENGLISH, रीजनिंग जो भी आएगा ये सब कुछ डिस्कस करेंगे, क्योंकि हर एक एग्ज़ाम जो है हमीरपुर बोर्ड का, इनमें ये चीज़ें हमें देखने को मिलती ही मिलती हैं। तो इसके लिए सिंपली हमारी स्ट्रेटजी क्या रहेगी, पिछले दस सालों में लगभग जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं हमीरपुर बोर्ड के उन्हें डिस्कस करेंगे। फिफ्टी परसेंट तक क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम से ही। बाकी टॉपिक्स जो इंपॉर्टेंट रहेंगे उनसे हम छांटेंगे क्वेश्चंस, एमसीक्यूज़ वगैरह डिस्कस करेंगे। बाकी के फिफ्टी परसेंट भी हम कवर कर लेंगे। तो फॉलो करिएगा अच्छे से इस सीरीज़ को। बाकी कोई भी डाउट, कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, बाकियों से भी करवाइएगा। लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए और हर एक क्वेश्चन को खुद अटेम्प्ट कीजिए वीडियो को पॉज करके। पहला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था की शक्ति क्या थी? तो ये रही है दोस्तों एग्रीकल्चर, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। फर्स्ट तीर्थंकार जैन धर्म के, तो ऋषभनाथ आपको पता होने चाहिए। चौबीसवें कौन है कमेंट करके बताइएगा। तेईसवें रहे हैं कौन? पार्श्वनाथ। जब हम पार्टिकुलरली दोस्तों टॉपिक्स पर आएंगे, जैसे जैन धर्म जब हम डिस्कस करेंगे तो जितने भी महत्वपूर्ण तीर्थंकार रहे हैं, जितने भी महत्वपूर्ण बातें रही हैं जैन धर्म से, उन्हें डिस्कस करेंगे। उसके बाद गुप्ता डिनास्टी आपको पता है इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। Who was the first known Gupta ruler, तो ये कौन रहे हैं? श्री गुप्त रहे हैं दोस्तों। बाकी चंद्रगुप्त द्वितीय जो हैं उनको विक्रमादित्य भी बोला जाता है, वो इम्पोर्टेंट हैं, वहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। नवरत्नों वाला क्वेश्चन आया था रिसेंटली जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के एग्जाम में। उसके बाद दोस्तों जनपद जो रहे हैं इनकी राजधानी रही है, एक क्वेश्चन यहाँ से पक्का होता है, पल्लवों की राजधानी थी, तो ये दोस्तों कौन सी है? कांची। खिलजी तो जो थे दिल्ली सल्तनत में, आप सभी को पता है सबसे पहले कौन थे, उसके बाद कौन है, एंड सो ऑन, ये क्वेश्चंस बनते हैं। तो गुलाम वंश के बाद खिलजी ही आए थे, तो वो अलग सैयद लोदी वगैरह वगैरह। तो खिलजी सुल्तान जो होते थे दोस्तों वो तुर्क हुआ करते थे, तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। उसके बाद बहमनी साम्राज्य भी इम्पोर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चंस बनते हैं। तो बहमनी किंगडम जो है इसको किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं।
तो याद रखिएगा अलाउद्दीन हसन। और जितने भी क्वेश्चंस डिस्कस किए जा रहे हैं ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग डिस्कस किए जा रहे हैं। कोई भी डाउट लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। महात्मा गांधी जी का जो सबसे पसंदीदा भजन रहा है वैष्णव जन तो, दोस्तों इसके लेखक कौन है, किसके द्वारा लिखा गया है? तो क्वेश्चन बन जाता है महात्मा गांधी जी से ज़रूर, तो नरसी मेहता आपको याद रखना है, डी ऑप्शन। अब दोस्तों ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जाता है। पहला टाइप तो ये है, who was the first women president of Congress, तो आप सभी को क्या याद रखना है, एनी बेसेंट। लेकिन यहाँ पे फर्स्ट इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट पूछा जाए तो सरोजनी नायडू। तो इन चीज़ों को ध्यान से देखिए, इंपॉर्टेंट हैं। क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं सरोजनी नायडू जो रही हैं इनको दूसरे किस नाम से जाना जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, इम्पीचमेंट, महाभियोग इसको बोला जाता है, जो प्रोसेस होती है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की, तो ये कहाँ से अडोप्ट किया गया? आप सभी को बताया कि भारत का संविधान जो है इसको मिक्सचर बना के रिप्रेजेंट किया हुआ है। जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें हमें किसी संविधान में देखने को मिली हैं किसी देश के, वो हमने अडोप्ट की हैं। तो दोस्तों ये basically United States of America के संविधान से अडोप्ट की गई है ये प्रणाली, तो इसका ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। बाकी सुप्रीम कोर्ट में भी जुडिशियल रिव्यू वगैरह ये भी यूएसए से ली गई हैं, यूके से क्या चीज़ें ली गई हैं, यूएसएसआर से क्या चीज़ें ली गई हैं, फ्रांस से क्या, तो इनको ज़रूर देखिएगा। पार्टिकुलरली अगेन बता चुका हूँ, हम डिस्कस करेंगे इन सारे टॉपिक्स को, बस आपको हमारे साथ जुड़े रहना है। और पेड कोर्सेज जो हैं इनमें भी पार्टिकुलरली डिस्कस किए जा रहे हैं ये सारे टॉपिक्स, तो ज़रूर ज्वाइन करिएगा अगर आप ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप करके। Indian constitution has how many parts, जो भारत का संविधान है इसमें दोस्तों कुल कितने 22 भाग हैं, अनुसूचियां कितनी हैं, अनुच्छेद कितने हैं, ये क्वेश्चंस बनते हैं। हर एक अनुसूची से क्वेश्चन आ सकता है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, इंपॉर्टेंट जो भाग हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाते हैं। उसके बाद कोई भी राज्य कब बना, किस अनुच्छेद या फिर किस भाग में उसका वर्णन है, किस अनुसूची में, ये भी क्वेश्चंस आते हैं। सिक्किम जो है दोस्तों ये स्टेट कब बना तो आपको पता होना चाहिए। तो हिमाचल से 4 साल बाद 1975 में बना था सिक्किम। और संशोधन आता है एक, किस संशोधन में बना, तो 36वां संविधान संशोधन। राइट टू प्राइवेसी, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं गोपनीयता का अधिकार, तो किस अनुच्छेद में आता है? ये सारे के सारे अनुच्छेद इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, क्योंकि ये दोस्तों कहाँ पे आते हैं, फंडामेंटल राइट्स में। तो दोस्तों अनुच्छेद 21 आपको याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, Fundamental rights can be suspended by, तो दोस्तों फंडामेंटल राइट्स जो हैं ये बेसिकली जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है, राष्ट्रपति, ये सस्पेंड कर देता है, निलंबित कर देता है। लेकिन कब? जब दोस्तों नेशनल इमरजेंसी होती है। किस अनुच्छेद में है? तो ये दोस्तों दो सौ बावन अनुच्छेद में है। तो तीन सौ बावन जो है अनुच्छेद, इसमें नेशनल इमरजेंसी आ गई, तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन आ गया किसी भी राज्य में, और तीन सौ साठ अनुच्छेद जो है इसमें फाइनेंशियल इमरजेंसी आती है। तो ये तीनों इमरजेंसीज पूछी जाती हैं। बाकी ग्रहों से संबंधित एक क्वेश्चन आता है, जैसे इवनिंग स्टार किसको बोला जाता है वगैरह वगैरह। नियरेस्ट प्लेनेट जो सूर्य है उसके पास, तो आप सभी को पता होना चाहिए ये कौन सा है, बुध, मरकरी। क्रम याद रखिए, उसके बाद कौन आता है, उसके बाद कौन आता है। और एक क्वेश्चन रॉक से रिलेटेड पक्का होता है, which of the following is an organic rock, यानी कि कार्बनिक चट्टान कौन सी है इन सभी ऑप्शंस में से। तो दोस्तों ये कोयला है, तो बी ऑप्शन इसका याद रखिएगा। बाकी कोयले से ही हमें बाकी आगे जैसे कि ग्रेफाइट है या फिर हीरा है, ये बनते हुए दिखाई देते हैं, तो ये चीज़ें भी याद रखना, वो भी कार्बनिक या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं। Next question, world's largest island. अगर मैं पूरी दुनिया में बात करूं कि आइलैंड सबसे बड़ा कौन सा है, तो ये दोस्तों ऑब्वियसली ग्रीनलैंड है। आइलैंड का मतलब होता है कि कोई भी भूमि का टुकड़ा है, उसके चारों तरफ क्या है, पानी, जैसे कि समुद्र आप बोल सकते हैं या फिर नदी एंड सो ऑन। तो आशा करता हूँ ये भी आपको समझ आ गया होगा, ग्रीनलैंड सबसे बड़ा, क्या आप बोल सकते हैं इसको, आइलैंड। उसके बाद दोस्तों एवरग्रीन फॉरेस्ट जो हैं ये कहाँ पे मिलते हैं? हिंदी में सदाबहार वन इनको बोला जाता है। इनके पत्ते वगैरह नहीं झड़ते, ये हरे भरे ही रहते हैं पूरा साल भर। तो इक्वेटर जो होता है, जो आप कह सकते हैं पृथ्वी है, उसके मध्य में जो ये एरिया है, जो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच वाला हिस्सा है, यानी कि ये जो भूमध्य रेखा है इसके आसपास वाला जो एरिया है इसको इक्वेटर रीजन हम बोलते हैं। तो यहाँ पे जो वन वगैरह हमें देखने को मिलते हैं वो सदाबहार वन होते हैं। तो ये था part one. Part two next video में हम डिस्कस करेंगे। अगर दोस्तों कोई भी डाउट, कोई क्वेरी, कोई क्वेश्चन हो तो व्हाट्सएप ज़रूर करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइए इस वीडियो को। और आप सभी के लिए एक क्वेश्चन पुट कर रहा हूँ, आपने क्या करना है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है, ठीक है। इससे मुझे ये पता चलेगा कि आपकी तैयारी का लेवल कितना है, जो भी आप पढ़ रहे हैं उसमें से आपको कितना आ रहा है और कितना नहीं।
तो क्वेश्चन है आप सभी के सामने, price mechanism is a feature of, क्या ये कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का है, क्या ये वाटर इकोनॉमी का, क्या ये मिक्स्ड इकोनॉमी का है, क्या ये सोशलिस्ट इकोनॉमी का है? तो हिंदी में भी यहाँ पे आपके सामने है सब कुछ, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का, अदल बदल अर्थव्यवस्था का, मिश्रित अर्थव्यवस्था का या फिर समाजवादी अर्थव्यवस्था का। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय हिमाचल।